स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मैं आपके साथ Pandit Vishal Shastri उपस्थित हूँ 3 अगस्त 2020 का राशिफल लेकर। यह राशिफल आपकी चंद्र राशि तथा नाम राशि पर आधारित है। चलिए कार्यक्रम को आरंभ करते हैं। उससे पूर्व आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। यहाँ आपको व्रत, त्यौहार, ज्योतिष, वास्तुशास्त्र और चमत्कारी उपाय निःशुल्क प्राप्त होते रहेंगे। चलिए जानते हैं Aaj ka panchang. आज दिन सोमवार, श्रावण मास शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि है जो रात्रि 9:27 तक रहेगी। इसके पश्चात प्रतिपदा तिथि आरंभ होगी। आज नक्षत्र उत्तराषाढ़ा नक्षत्र है जो प्रातः 7:17 तक रहेगा। इसके पश्चात श्रावण नक्षत्र आरंभ होगा। आज योग प्रीति है, करण विष्टिभद्र है। राहु काल का समय प्रातः 7:30 से आरंभ होकर 9 बजे तक रहेगा और अभिजीत मुहूर्त का समय 11:50 से आरंभ होकर 12:44 तक रहेगा। और कोई नया कार्य करना चाहते हैं तो उसके लिए समय है 10:30 से आरंभ होकर 12 बजे के मध्य और शाम को शुभ समय 7 बजे से आरंभ होकर 9:30 के मध्य रहेगा। तिथि के अनुसार तिल का सेवन या तिल से बने हुए किसी भी पदार्थ का सेवन नहीं करना चाहिए। आज दिशा सूर्य पूरब दिशा में है, पूरब दिशा की यात्रा ना करें। यात्रा करनी है दूध पीकर करें, मंगलमय रहेगी। और आज जिनका जन्मदिन है, मैरिज एनिवर्सरी है, उनको बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। आपके निमित्त उपाय, आज आप भगवान शिवलिंग के सम्मुख, और शिवलिंग नहीं है तो घर पर है तो उनकी जो प्रतिमा है उसके ही सम्मुख घी का दीपक जलाकर और ओम नमः शिवाय इस मंत्र का 108 बार पाठ करें। आने वाला समय मंगलमय रहेगा। सज्जनों, आज रक्षाबंधन का महापर्व है। सबसे प्रथम आपको बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं इस महापर्व की। यह पर्व प्रेम और उत्साह का पर्व है। तो आज जानेंगे रक्षाबंधन की पूजन विधि, किस प्रकार से थाली को हमें सजाना चाहिए, क्या क्या सामग्री हमारे पूजन में होनी चाहिए, रक्षाबंधन के महापर्व में किस प्रकार से हमें अपना पूजन करना है, सारी विधि इस वीडियो में आप जानेंगे राशिफल के पश्चात। तो चलिए सबसे पहले आरंभ करते हैं राशिफल। सबसे प्रथम मेष राशि। मेष राशि वाले, आज आपका दिन सर्वश्रेष्ठ रहने वाला है। व्यापार क्षेत्र में आपको लाभ की प्राप्ति होगी। मन बड़ा आपका आज प्रसन्न रहेगा। शुभ अंक 4, शुभ रंग सफेद। वृषभ राशि, भाग्य का आज आपको साथ मिलने वाला है। कार्यों की सिद्धि होगी, लेकिन प्रत्येक कार्य ध्यान से प्रेम से करें। शुभ अंक 3, शुभ रंग केसरिया। मिथुन राशि, सोच में आज सकारात्मक विचार रखें। पैसों के लेन देन में आज सावधानी आपको रखनी है। शुभ अंक 9, शुभ रंग पीला। कर्क राशि, अपनों से आज प्रेम की प्राप्ति होगी, स्नेह की प्राप्ति होगी। अपनों का आज आपको साथ मिलने वाला है। नवीन योजनाएं बना सकते हैं, उस पर कार्य भी आप आने वाले समय में कर सकते हैं। शुभ अंक 5, शुभ रंग लाल। सिंह राशि, आज आपको समाज में मान और सम्मान की वृद्धि प्राप्त होगी। आज लोग आज आपकी प्रशंसा करने वाले हैं। धैर्य को बनाकर रखें, विवाद से बचकर रहें। शुभ अंक 6, शुभ रंग हरा। कन्या राशि, आज अपने कार्यों में आप व्यस्त रहने वाले हैं, लेकिन मन भी आपका मुदित रहेगा, अर्थात प्रसन्न रहेगा। व्यापार क्षेत्र में भी लाभ की प्राप्ति होने वाली है। शुभ अंक 6, शुभ रंग हरा। तुला राशि, आज आपको मित्रों का, अपनों का सहयोग मिलने वाला है। परिवार में कोई नवीन व्यक्ति के आगमन से मन प्रसन्न रहने वाला है। नौकरी के क्षेत्र में, व्यापार क्षेत्र में लाभ की प्राप्ति होगी। शुभ अंक 3, शुभ रंग सफेद। वृश्चिक राशि, समय के अनुसार आप अपने आप को परिवर्तित करें, समय के अनुसार अपने आप को आप बदलें, जिससे समाज में भी मान सम्मान आपको प्राप्त होगा। धन ऐश्वर्य आदि की प्राप्ति होगी। शुभ अंक 3, शुभ रंग पीला। धनुराशि, आज वाणी का विशेष प्रभाव आपके आज के दिन में रहने वाला है। वाणी से प्रत्येक कार्य आपका सिद्ध होगा, लेकिन अत्यधिक बोलने से बचना है। शुभ अंक 5, शुभ रंग नीला। मकर राशि, आज शुभ समाचार की प्राप्ति होने वाली। कार्य क्षेत्र में भी लाभ की प्राप्ति होगी। शुभ अंक 7, शुभ रंग स्काई ब्लू। कुंभ राशि, कार्य क्षेत्र में थोड़ी बहुत समस्या आज आ सकती है, लेकिन आप प्रेम से उसको दूर कर लेंगे। शुभ अंक 4, शुभ रंग केसरिया। मीन राशि, धन लाभ के आज योग बने हुए हैं। अपनों से कुछ शुभ समाचार की आज प्राप्ति होगी और कोई मित्र के आगमन से भी आपका आज मन प्रसन्न रहेगा। शुभ अंक 9, शुभ रंग सफेद। चलिए सज्जनों, अब जानते हैं रक्षाबंधन के महापर्व पर, जो उत्साह उमंग का पर्व है, क्या पूजन विधि है, किस प्रकार से हमें अपनी थाली को सजाना चाहिए बहनों को, और क्या क्या सामग्री आपके पूजन की थाली में होनी चाहिए। रक्षाबंधन का महापर्व उत्साह, उमंग और प्रेम का यह त्यौहार है। इस उत्सव में रक्षाबंधन का शुभ समय राहु काल व भद्रा को छोड़कर 9:30 से आरंभ होकर और रात्रि 9:13 के मध्य तक रहेगा। इसी बीच रक्षाबंधन और पूजन में क्या क्या आपको करना है, क्या क्या थाली होनी चाहिए, इसको आप जानते हैं। तो आप पूजा की जब थाली सजाते हैं तो उसमें आपको रोली रखनी है, पीला चंदन, अक्षत यानी चावल टूटे हुए नहीं होने चाहिए, खंडित चावल ना रखें। मिठाई आप रख सकते हैं, लाल, पीली, हरी या जो भी आपको पसंद है वो रख सकते हैं। फूल आपके होने चाहिए, सफ़ेद फूल ना हो, पीले, लाल, गुलाबी प्रत्येक रंग के चलेंगे, नीले और सफ़ेद नहीं हो। और नारियल का फल, पानी वाला जो नारियल जटा वाला आता है वह एक नारियल रख लें। जितने भाई हैं उतने आप नारियल रख सकते हैं। घी का एक आपको दीपक रखना है, शुद्ध घी का दीपक, तिल के तेल का या सरसों के तेल का दीपक नहीं होना चाहिए। एक धूप बत्ती आप रख लें और भाई को एक पटले पर, एक चौकी पर खड़ा करें। उस पर चौकी पर पहले वस्त्र बिछा लें और भाई जब खड़े होंगे तो उनका मुख पश्चिम की तरफ को हो और आपका मुख, बहन का मुख पूरब की ओर होना चाहिए। तो सबसे पहले आप धूप दीप प्रज्वलित कर लें, भाई का तिलक करें, आरती घुमाएं। उसके पश्चात दाहिने हाथ में रक्षा सूत्र बांधें।
उसके पश्चात भाई को मीठा खिलाएं। उन्नति, प्रगति और मंगल की कामना करते हुए पानी वाला जो नारियल आपने थाली में रखा था वो भाई को आप दें। उसके पश्चात भाई यथा सामर्थ्य, जो उनकी सामर्थ्य है उसके अनुसार पैसे या अन्य उपहार जो लेके आए हैं आपके निमित्त आपको प्रदान करें। और रक्षाबंधन पर्व की अनेक कथाएं प्रचलित हैं, सभी लोग जानते हैं, सभी ने सुनी है। तो उन्हीं में सबसे अधिक जो प्रचलित कथा है भगवान श्री कृष्ण और द्रौपदी जी की है। एक बार भगवान श्री कृष्ण ने असुरों का वध किया अपने सुदर्शन चक्र से, और वह चक्र आकर उनकी तर्जनी उंगली में पुनः समाहित हो गया। लेकिन उसकी गति तीव्र होने के कारण भगवान की अंगुली कट गई थोड़ी सी, जिससे रक्त बहने लगा। तब द्रौपदी जी ने देखा कि रक्त बह रहा है प्रभु के हाथों से। सखा थे भगवान उनके, तो सखा के भाव से तो उन्होंने तुरंत अपनी साड़ी से एक वस्त्र फाड़ा और उनकी उंगली में लपेट दिया, जिससे भगवान श्री कृष्ण का बहता हुआ रक्त रुक गया। और भगवान ने उसी समय उन्हें वचन दिया कि मैं तुम्हारा ऋणी हो गया हूँ और इस ऋण को चुकाऊंगा और मैं तुम्हारी रक्षा का वचन लेता हूँ। तो ऐसा द्रौपदी जी से कहा, लेकिन उन्हें आगे की लीला का नहीं पता था कि क्या लीला उनके साथ होने वाली है। तो जब पांडवों और कौरवों के मध्य युद्ध से पहले चीर हरण का जो समय आया, उस समय भगवान ने द्रौपदी जी का चीर बढ़ाया है, उनकी लाज बचाई है। और बाद में कौरवों और पांडवों के मध्य जब युद्ध हुआ तो कौरवों को परास्त करके पांडवों को विजय भगवान श्री कृष्ण ने दिलाई है। तो यह कथा बड़ी ही अद्भुत है, इसको सुनने से परम पुण्य की प्राप्ति होती। तो ऐसे ही ज्ञानवर्धक वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अच्छी लगे अपने इष्ट मित्रों तक शेयर करें और कुछ पूछना है तो कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। अपना ध्यान रखिए, अपनों का ध्यान रखिए। जय जय श्री राधे श्याम।